हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे और आप सबकी पढ़ाई भी अच्छी चल रही होगी। तो प्रिय विद्यार्थियों, कक्षा आठ, हिंदी विषय वसंत भाग तीन के तहत हमने आपके अध्याय एक से लेकर चार तक सभी के अभ्यास के समस्त प्रश्नों के उत्तर बहुत अच्छे से बता दिए हैं। उसी कड़ी में आज हम आपके अध्याय पांच, kya nirash hua jaye के अभ्यास के समस्त प्रश्नों के उत्तर को जानेंगे। ये आपके जो अभ्यास प्रश्न है ये आपके नवीनतम पाठ्यक्रम 2024-25 के अनुसार है, क्योंकि इस बार किताब में कुछ परिवर्तन हुआ है। तो अगर आप पुरानी क्लासेस देखेंगे तो वहां पर चैप्टर का क्रम आगे पीछे हो सकता है। तो ये आपके बिल्कुल नवीनतम पाठ्यक्रम के अनुसार है। अध्याय का नाम है kya nirash hua jaye। तो चलिए क्लास हम शुरू करते हैं। देखें, पहला प्रश्न आपके सामने दिया हुआ है कि लेखक ने स्वीकार किया है कि लोगों ने उन्हें भी धोखा दिया है, फिर भी वह निराश नहीं है। आपके विचार से इस बात का क्या कारण हो सकता है? यानी लेखक मानता है कि कई सारे लोगों ने उन्हें जिंदगी के अंदर धोखा दिया है, लेकिन फिर भी वो निराश नहीं है। तो इसके पीछे कारण क्या हो सकता है कि कई बार धोखा खाने के बावजूद भी वो अपने जीवन से या अपने आप से निराश क्यों नहीं है, इसके पीछे कारण क्या है वो बताना है। तो लेखक द्वारा इस तथ्य को स्वीकार करने के बाद भी कि उसने लोगों ने क्या दिया है, उसने लोगों से धोखा खाया है, फिर भी वह निराश नहीं है, क्योंकि कारण क्या है? पहला कारण है कि जो लेखक है वो अपने जीवन के प्रति आशावादी दृष्टिकोण रखने वाला व्यक्ति है। कैसे व्यक्ति है? आशावादी, हमेशा सकारात्मक दृष्टिकोण, नजरिया रखने वाला व्यक्ति है। दूसरा कारण है वह ठगे जाने या धोखा खाने जैसी घटनाओं का बहुत कम हिसाब रखता है। जो लेखक है वो ठगे जाने अथवा धोखा खाने जैसी चीजों के बारे में बहुत कम क्या रखता है, हिसाब रखता है, उन चीजों को वो ज्यादा याद नहीं रखता है। तीसरा कारण, उसके हाथ छल कपट जैसी घटनाएं हुई है। उसके हाथ छल कपट जैसी घटनाएं हुई है पर विश्वासघात नहीं और या फिर बहुत ही कम हुआ है। यानी लेखक के खुद के हाथों से भी छल कपट जैसी घटनाएं हुई है पर किसी के साथ उन्होंने विश्वासघात नहीं किया। अगला, लेखक के साथ ऐसी बहुत सी घटनाएं हुई है जब लोगों ने अकारण ही, यानी बिना किसी कारण के ही उसकी क्या की है, मदद की है। तो ये कुछ कारण हो सकते हैं जिसकी वजह से लेखक ये स्वीकार कर रहे हैं कि उन्हें कई सारे लोगों से धोखा प्राप्त हुआ है, लेकिन फिर भी वो अपने आप से निराश नहीं है। ठीक, आगे बढ़े, प्रश्न संख्या दो, दोषों का पर्दाफाश करना कब बुरा रूप ले सकता है? दोषों का पर्दाफाश करना कब एक गलत अथवा बुरा रूप ले सकता है? तो दोषों का पर्दाफाश करना तब बुरा रूप ले सकता है जब हम किसी के आचरण के गलत पक्ष को उद्घाटित करके उसमें रस लेते हैं, या जब हमारे ऐसा करने से वे लोग उग्र रूप धारण कर किसी को क्या पहुंचाए, हानि पहुंचाए।
किसी भी दोष का पर्दाफाश करना तब बुरा रूप ले सकता है जब हम किसी के आचरण के जो गलत पक्ष है, उन गलत पक्षों को हम क्या करें, उद्घाटित करें, लोगों के सामने उजागर करें और उसमें हम आनंद लेते हैं। या फिर जब हमारे ऐसा करने से जो सामने वाला लोग है जिसका हम पर्दाफाश कर रहे हैं, वो क्या है, वो उग्र रूप धारण कर ले, वो बहुत ज्यादा नाराज हो जाए, क्रोधित हो जाए और वो किसी को हानि पहुंचा दे, तो उस स्थिति में किसी के दोषों का पर्दाफाश करना बिल्कुल बुरा रूप ले सकता है। आगे बढ़े, तीसरा, आजकल के बहुत से समाचार पत्र या समाचार चैनल दोषों का पर्दाफाश कर रहे हैं। इस प्रकार के समाचारों और कार्यक्रमों की सार्थकता पर तर्क सहित विचार लिखिए। आपने देखा होगा आजकल बहुत सारे अखबार और टीवी चैनल के माध्यम से कई सारे दोषों का पर्दाफाश किया जाता है। तो इस प्रकार के समाचार और जो कार्यक्रम है, ये क्या ये सार्थक है, क्या ये उपयोगी है, इस पर आपको तर्क सहित विचार लिखने हैं। तो इस प्रकार के पर्दाफाश से समाज में व्याप्त बुराइयों से अपने आसपास के वातावरण और लोगों से अवगत हो जाते हैं। जब इस तरह के अलग-अलग दोषों का पर्दाफाश होता है तो हम अपने समाज में व्याप्त बुराइयों, कुरीतियों, अपने आसपास के वातावरण और आसपास के रहने वाले लोगों से क्या हो जाते हैं, हम अवगत हो जाते हैं, उनके बारे में हमें पता लग जाता है। और इसकी वजह से ही समाज में क्या आती है, समाज के अंदर एक प्रकार की जागरूकता आती है। साथ ही साथ समाज समय रहते सचेत और सावधान भी हो जाता है। तो सही बात है कि दोषों का पर्दाफाश एक उचित तरीके से होना चाहिए ताकि लोगों को इसके बारे में पता चले, आगे और लोग इसके शिकार न हो। तो बहुत ही जरूरी है कि समाचार पत्रों और समाचार चैनलों के माध्यम से जो अलग-अलग तरह की कुरीतियां और दोषों का पर्दाफाश किया जाता है, वो बिल्कुल मेरे नजरिए से बिल्कुल सही बात है, ऐसा होना चाहिए। आगे बात करें चौथा, निम्नलिखित के संभावित परिणाम क्या-क्या हो सकते हैं, आपस में चर्चा कीजिए। जैसे ईमानदारी को मूर्खता का पर्याय समझा जाने लगा है और इसका परिणाम क्या होगा, भ्रष्टाचार बढ़ेगा। जब ईमानदार लोग को हम मूर्ख समझेंगे या ईमानदारी के गुण को हम मूर्खता से तुलना करेंगे तो निश्चित रूप से उसका परिणाम क्या होगा, भ्रष्टाचार बढ़ेगा। अब देखो, अब अगला कथन है कि सच्चाई केवल भीरू और बेबस लोगों के हिस्से पड़ी है। सच्चाई केवल भीरू और बेबस लोगों के हिस्से पड़ी है। इसका परिणाम क्या होगा, इसका परिणाम होगा तानाशाही बढ़ेगी। दूसरा कथन, झूठ और फरेब का रोजगार करने वाले आजकल फल फूल रहे हैं, ये बहुत ज्यादा अमीर हो रहे हैं, वो अपने धंधे में प्रगति कर रहे हैं। इससे क्या होगा, भ्रष्टाचार बढ़ेगा। हर आदमी दोषी अधिक दिख रहा है और गुणी कम।
इससे क्या होगा? इससे लोगों में अविश्वास बढ़ेगा। ठीक, आगे बढ़े प्रश्न संख्या पांच। लेखक ने लेख का शीर्षक kya nirash hua jaye क्यों रखा होगा? क्या आप इससे भी बेहतर शीर्षक सुझा सकते हैं? प्रश्न क्या है कि लेखक ने इस लेख का शीर्षक जो टाइटल है वो kya nirash hua jaye ऐसा क्यों रखा होगा, उसके पीछे कारण क्या है, और आपके नजरिए से क्या इससे बेहतर कोई टाइटल यानी शीर्षक अध्याय का हो सकता है अथवा नहीं हो सकता। तो देखें, लेखक ने इस लेख का शीर्षक kya nirash hua jaye उचित रखा है, क्योंकि आजकल हम अराजकता की जो घटनाएं अपने आसपास देखते रहते हैं जिससे हमारे मन में निराशा भर जाती है। लेकिन लेखक हमें उस समय समाज के मानवीय गुणों से भरे लोगों को और उनके कार्यों को याद करने को कहता है, जिससे हम क्या न हो, जिससे हम निराश न हो। यानी कि लेखक यहाँ पर इस अध्याय में बता रहा है कि आजकल हमारे आसपास समाज, देश, राज्य में जो अराजकता की घटनाएं हो रही है, जो गलत घटनाएं हो रही है, उसकी वजह से कभी-कभार क्या होता है, हम निराशा से भर जाते हैं और हम भी नकारात्मक सोचने लगते हैं। लेकिन लेखक कह रहा है कि ऐसी घटनाओं से हमें क्या नहीं होना, ऐसी घटनाओं से हमें निराश नहीं होना, हमें बल्कि ऐसे दोषों का अथवा ऐसी घटनाओं का पर्दाफाश करना चाहिए, है ना। और लेखक ने हमें उस समय समाज के अंदर जो मानवीय गुणों से भरे लोग हैं, ऐसा तो है नहीं कि सब लोग खराब हैं, कई सारे अच्छे लोग भी हैं, तो उन अच्छे लोगों के गुणों को अपनाने, उनके कार्यों को याद करने के लिए कहा है ताकि हम निराश न हो। अब इसका अन्य शीर्षक क्या हो सकता है? हम निराशा से आशा। क्या रख सकते हैं इसका अन्य शीर्षक? हम क्या रख सकते हैं? हम रख सकते हैं निराशा से आशा। क्या रख सकते हैं? निराशा से आशा भी रख सकते हैं। अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या छह, यदि kya nirash hua jaye के बाद कोई विराम चिन्ह लगाने के लिए कहा जाए तो आप दिए गए चिन्हों में से कौन सा चिन्ह लगाएंगे? अपने चुनाव का कारण भी बताओ। kya nirash hua jaye, इसके बाद यदि हमें कोई विराम चिन्ह लगाना है तो आप किसका लगाएंगे, यानी कौन सा विराम चिन्ह लगाएंगे और क्यों लगाएंगे, वो कारण भी बताना है। तो kya nirash hua jaye मैं, मैं प्रश्न चिन्ह लगाया जाना उचित समझता हूं। क्या लगाना? प्रश्न चिन्ह। समाज में व्याप्त बुराइयों के बीच रहते हुए जीवन जीने के लिए सकारात्मक दृष्टि क्या है, बहुत ज्यादा जरूरी है। अतः यहाँ पर kya nirash hua jaye इसके पीछे एक प्रश्नवाचक चिन्ह लग सकता है। क्यों लग सकता है? क्योंकि आज के जो समाज है इसमें जो व्याप्त बुराइयां हैं, जो व्याप्त बुराइयां हैं, जो बुराइयां मौजूद है, उनके बीच रहते हुए जीवन जीने के लिए एक सकारात्मक दृष्टि का आशावादी होना बहुत ज्यादा क्या है, जरूरी है। ठीक, सातवां, आदर्शों की बातें करना तो बहुत आसान है, पर उस पर चलना बहुत कठिन है। क्या आप इस बात से सहमत है? तर्क सहित उत्तर दीजिए। यानी अच्छी अच्छी बातें करना, आदर्श वाक्य कहना, आदर्श वचन देना, उपदेश देना, ये बात तो बात करना बहुत आसान है, लेकिन उन आदर्शों पर चलना, उनका पालन करना ये बहुत ज्यादा कठिन है। इस बात से आप कहां तक सहमत हैं? तर्क के साथ में उत्तर देना है। तो आदर्शों की बातें करना तो बहुत आसान है, पर उस पर चलना बहुत कठिन। मैं इस कथन से पूरी तरह क्या हूं, सहमत हूं, क्योंकि व्यक्ति जब आदर्शों की राह पर चलता है तब उसे कई सारी कठिनाइयों का क्या करना पड़ता है, सामना करना पड़ता है, और असामाजिक तत्वों का अकेले ही सामना करना पड़ता है। अतः सीधी सी बात है कि आदर्शों की बात करना अपने आप में बहुत सरल तरीका है, आसान है, लेकिन उन आदर्शों पर अपने आप को क्या करना, अपने आप को उन आदर्शों पर लेकर चलना, ये बहुत बड़ी बात है। ठीक, आठवां, भाषा की बात। पाठ से द्वंद्व समास के बारह उदाहरण ढूंढ कर लिखो। कौन से समास के? द्वंद्व समास के। तो द्वंद्व समास में क्या होता है? द्वंद्व समास के अंदर दोनों पद प्रधान होते हैं। क्या होते हैं? दोनों पद आपके प्रधान होते हैं। ठीक है, जैसे सुख और दुख, तो इसका समास विग्रह क्या होगा? सुख दुख। भूख और प्यास, भूख प्यास। हंसना और रोना, हंसना रोना। आते और जाते, आते जाते। राजा और रानी, राजा रानी। चाचा और चाची, चाचा चाची। अगला, सच्चा और झूठा, सच्चा झूठा। फिर पाना और खोना, पाना खोना। पाप और पुण्य, पाप पुण्य। स्त्री और पुरुष, स्त्री पुरुष। राम और सीता, राम सीता। आना और जाना, आना जाना। ठीक है, तो ये द्वंद्व समास के उदाहरण थे। अगला प्रश्न संख्या नौ, पाठ में तीनों प्रकार की संज्ञाओं के उदाहरण खोजकर लिखो। संज्ञा तीन प्रकार की होती है जनरली, व्यक्तिवाचक, जातिवाचक और भाववाचक। आपको तीनों के उदाहरण लिखने हैं। पहले है व्यक्तिवाचक, जिसमें भारतवर्ष, तिल, तिलक, गांधी, मदन मोहन मालवीय, ये क्या है? व्यक्तिवाचक संज्ञा के उदाहरण। फिर बात करें जातिवाचक, बस, यात्री, मनुष्य, ड्राइवर, कंडक्टर, हिंदू, मुस्लिम, आर्य, द्रविड़, पति, पत्नी, ये सब जातिवाचक संज्ञा शब्द है। भाववाचक, ईमानदारी, सच्चाई, झूठ, चोर, डकैत, ये सब आपके भाववाचक संज्ञा के उदाहरण है। ठीक, तो इस तरह हमने आपके अध्याय पांच kya nirash hua jaye के अभ्यास के समस्त प्रश्नों के उत्तर बहुत अच्छे से जान लिए हैं। उम्मीद करता हूं सभी प्रश्नों के उत्तर आपको बहुत अच्छे समझ में आए होंगे। तो क्लास देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। यदि आपको मेरी क्लास और ये मेहनत पसंद आई है तो फिर लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली क्लास में। तब तक के लिए आप सबको जय हिंद, जय भारत।